की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पस्टिम एशिया से अपना बुरिया बिस्तर समेट रहा है यह रपोर्ट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्रैन सामने आ गया है युद्ध के सब्तर दिन बाद पता चल गया है कि खुद इरान ने इस्रेल और अमेरिका के खलाफ अपनी रणनीटी से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलवार क्या होगा, कहा होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेश्या में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इस्रेल रोग पाईगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इस्रेल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि इस्लामिक रिवलुशनली गाड़, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत छोटी है, इरान का मकसर इस्रेल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इस्रेल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरफ फंसते चले चाएं इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल गाजा से शुरू होकर इसरेल के पड़ोसी देशों लेबना, सीरिया, इराक और इसरेल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान गाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंती संगतन हेजबुला से भी इसरेल पर हमला करवा रहा है और इसरेल के दूसरे पड़ोसी देश, सीरिया में तो खुद इरान मौजूद है उसने वहाँ से इसरेल को गेड रखा है सीरिया और इसरेल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अरक्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पश्चन एशिया में तानाथ किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरेल के पीछे छोड़ दिया हूथी विद्रोहियों फिलस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरेल पर मिसाइल पर मिसाइल छोड़े जा रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौझूद लाल सागर पुबी जंग का अखाड़ा बना दिया है वो वहाँ से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं हूथी विद्रोहिवने कसम खाई है कि जब तक इसरेयल गाजा में शांत नहीं होगा तब तक लाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा खूथी लड़ाके लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं कि खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तौबा कर ली है इस वजह से एशिया से योर्प और योर्प से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफरीकी महात्वीप का लंबा चोड़ा चक्कर लगाना पढ़ रहा है जिससी सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पढ़ने लगा है इसलिए अमेरिका और ब्रिटन जैसे उसके दोस्तों को लाल सागर की बहरेदारी करनी पड़ रही है हूथी वे द्रोहियों से लड़ने के लिए उन्हें अपने जंगी जहाज समंदर में उतारने पड़े हैं और एक दिन पहले तो हूथी विद्रोहियों ने ड्रोन से ऐसे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में पंदर ड्रोन मार के रही है तो क्या इरान की चाल में फस गए हैं अमेरिका और इज्रैल? अमेरिका और इज्रैल अपने ताकत पर हथियारों और पैसे के दम पर घाजा की जंग लड़ रहे हैं, मगर इरान की आयाज जेसी के हैट मीजर जनरल होसेन सलामी ने, तो टू कहा की बश्यमेशिया की जंग ना बैसों से जीती जा सकती है ना हथियारों से. उन्होंने अमेरिका पर बेहद दी खावार किया और पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपज़ा अमेरिका को जीत दिला पाएगा? क्या अमेरिका इराक में ठिक पाएगा, क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया, क्या अमेरिका करोणों डॉलर खर्च करके लिए अपनान या यमन में कुछ हासिल कर पाया, या फिर उसे हार कर मैदान शोड़ना पड़ा इरान के मेजर जनरल ने अमेरिका पर जो सवाल उठाए वो एहम है अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी मगर दो दशकों में भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पा है तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इसरेल के खिलाफ अपना हथियार बनाना चाहता है क्या खाजा को इसरेल के लिए अफगानिस्तान बना देगा इरान क्या इरान इसरेल का वही हश्र करने वाला है जो इराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्व योद्ध के बाद अमेरिका सुपर पावर पन कर उब रहा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है जैपूर से बड़े कबर आपको पता दे जेजेयाम यानिकी जल जीवन मिशन में ब्रस्टाचार का महा बड़ा कुलासा हुआ है एन जे जेयम की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्टाचार का कुलासा हुआ है बड़ी ख़बर आपको पता रहे बीच में जैपूर से बड़ी ख़बर जे जेयम में महा ब्रस्टाचार का बड़ा कुलासा किया गया है साप हो गया कि घटिया सामागरी का सामान इस्तमाल किया गया था घटिया सामागरी के पाइप जंक लगे हुए पाइप का इस्तमाल किया गया था लगाता जो जेजेम के कारियों में कई चौकाने वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है डी पी आर में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वालिटी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुकतान किया गया है जहां स्रिपोर्टर में भारी आने मताओ का एक कारियों में कई ऐसे एहम खुलासे हुए हैं एक महा भ्रस्टा चार का पॉल अब सामने आ गया है राकेश अब बिल्कुर देखिए जिस तरीके से न्यूच 18 लगातार जल जीवन विसन में भ्रस्टा चार के मामले उजागर करता रहा है उसके बाद राश्टिय जल जीवन मिसन के कारी करवाए गए हैं उन कारियों में बहुत बड़े पैमाने पर भ्रस्टा चार हुआ है यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चोकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के प पाइप माने हम तो वो उस पाइप की जगे एक डेड़ सो रुपे का पाइप लगाया गयार उसकी जाच के बिना ही बुक्तान किये गए साथी जो एक हमेशा डिजाइन और जो अप्रूवल का जो एक कंसप्ट होता है ड्रॉइंग डिजाइन उसको बिना अप्रूवल के ही निर्मान कायर शुरू किये गए यानि जो नीव रखी गई जल जीवन मिशन के कारियों की उनमें भी प्रश्टाचार सामने आया है जल जीवन मिशन के कारियों के लिए एंजे जीम की टीम ने राजस्थान के कई जिलों का दोरा किया उन तमाम जिलों में जब जाच की जो है केंद्रिय जल्चक्ति मंत्राले ने जारी किये थे और थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के बाद ही इन विलोका भुक्तान होना था लेकिन यहां राजस्तान में जो निर्माण कारी हुए हैं उनकी जाच के लिए थर्ड पार्टी के लिए मैन पावर ही नहीं था यानि बिना कारियों की गुनवत्ता बिना निर्माण समगरी की गुनवत्ता की जांच के ही जो अधिकारियों ने ठेकेदारों को दिलोका भुक्तान किया है इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिन फर्मों को ब्लैक लिस्ट होना चाहिए था एन जे जेम की टीम ने अपनी जिता भी सामने आई है जो पाइप लगाए गए है डियाई पाइप और जो एस्टीपी पाइप है उन पाइपों के लिए जो फैक्टरी के दिसा निर्देश से कि क्या कुछ महां पर होना चीए था कितर की वनवत्ता मैंटेन करनी चीए थी वो भी उन फैक्टरियों में न पर पानी जल भराव की समस्या आने लगती है बहुत बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारी देने के लिए इस खबर पर तुझेजिया में महाप्रस्चाचार का महाकुलासा हुआ है नैशनल यानि की केंद्र जल जीवल मिशन ने